अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Safe City टीवी और मैं हूं आजिल हसनात। शामिल करेंगे सबसे पहले news headlines. Punjab safe city authority की कामयाब कार्रवाई। Safe City ने 15 साल गुमशुदा ज़हनी माजूर लड़का तलाश करके वालिदैन से मिलवा दिया। पंजाब भर से गुज़श्ता 24 घंटों में पुकार 15 सेंटर में 1,07,154 एमरजेंसी कॉल्स मौसूल हुई। 7,666 कॉल्स पर बर वक्त रिस्पॉन्ड किया गया, जबकि 57,820 कॉल्स गैर ज़रूरी करार दी गईं। गुज़श्ता 24 घंटों में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 5,309 इलेक्ट्रॉनिक चालान जारी किए गए। वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान ने कैमरों की मदद से 704 मशकूक सरगर्मियों की ऑब्जर्वेशन दी। मियांवाली थाना कमर मुशानी पुलिस की कार्रवाई, 2 मुलजिम गिरफ्तार, गैर कानूनी असलहा बरामद और मुकदमा भी दर्ज। अटक थाना जंड पुलिस की बड़ी कार्रवाई, शहरी को मौत की नींद सुलाने वाले 2 मुलजिमान गिरफ्तार। भक्कर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, इंटरपोल के जरिए डकैती के मुकदमे में मतलूब मुजरिम इश्तिहारी 8 साल बाद दुबई से गिरफ्तार। सियालकोट थाना मुरादपुर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, बदनाम ज़माना मंशियात फरोश अफजाल उर्फ नोमा डान और अहमद बिलाल रंगे हाथों गिरफ्तार। शेखपुरा थाना खान के डोगरा की कामयाब कार्रवाई, 9 साल कमसिन बच्चे से बदफेली करने वाला मुलजिम गिरफ्तार, मुलजिम के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज। Safe City ने कामयाब कार्रवाई करते हुए 15 साल गुमशुदा ज़हनी माजूर लड़का तलाश करके वालिदैन से मिलवा दिया। हसीबुल रहमान नामी लड़का घर का रास्ता भूल गया था। Safe city lost and found centre में गुमशुदगी की इतला मौसूल हुई तो Safe City ने गुमशुदा लड़के की इतला सोशल मीडिया और पंजाब भर में पुलिस के साथ शेयर की। नारोवाल के इलाके से शहरी ने इमरजेंसी 15 पर ज़हनी माजूर लड़का मिलने की इतला दी। Safe City टीम ने पुलिस को फौरी मौका पर पहुंचने की हिदायत की। पुलिस ने बरवक्त एक्शन लेते हुए लड़के को अपनी तहवील में ले लिया। पुलिस ने वालिदैन को तलाश करके तस्दीक के बाद ज़हनी माजूर लड़का वालिदैन के हवाले कर दिया। Safe city lost and found centre अब तक 6000 से ज़ायद अफराद को अपनों से मिलवा चुका है। शहरी किसी भी गुमशुदगी की सूरत में फौरन 15 पर इतला दें। महकमा मौसमियात और Safe City स्मोक रडार के मुताबिक आज लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या रिकॉर्ड किया गया है, देखिए इस खसूसी report में।
महकमा माहौलियात और Safe City स्मोक रडार के मुताबिक इस वक्त मजमूई तौर पर लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 120 है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों की बात करें तो माल रोड पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 107, पंजाब यूनिवर्सिटी 111 और सेफ सिटीज़ अथॉरिटी में 100 रिकॉर्ड किया गया।
बिलाशुबा स्मोक मुख्तलिफ अमराज का बायस बन रही है, जिनसे बचने के लिए आपको माहिरीन सेहत की इन एडवाइस पर अमल करना होगा।
सुबह वॉक पर जाने वाले शहरी स्मोक से बचाव के लिए अपनी रूटीन में तब्दीली लाएं। रोज़मर्रा रूटीन में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और कूड़े को हरगिज़ आग ना लगाएं। ये स्मोक में इजाफे की सबसे बड़ी वजह है।
आइए हम सब मिलकर अपने माहौल को साफ रखें और स्मोक फैलाने वालों की इत्तला 15 पर दें। साफ माहौल, महफूज लाहौर।
मियाँवाली थाना कमर मुशानी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी असलहा बरामद करते हुए 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। DPO Mianwali Matiullah Khan की हिदायत पर गैर कानूनी असलहा रखने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए थाना कमर मुशानी पुलिस टीम ने दौरान चेकिंग फरियादुल्लाह वल्द साहिब नूर खान से क्लैशनकोफ जर बादशाह वल्द मीर बादशाह से पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिया। दोनों मुलजिमान असलहा का कोई इजाजतनामा या लाइसेंस पेश नहीं कर सके। दोनों को हिरासत में लेकर थाना कमर मुशानी में अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। DPO Mianwali ने कामयाब कार्रवाई पर पूरी टीम को शाबाश दी। भक्कर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इंटरपोल के जरिए डकैती के मुकदमे में मतलूब इश्तिहारी मुजरिम को 8 साल बाद दुबई से गिरफ्तार कर लिया। Inspector general of police Punjab doctor Usman Anwar की हिदायत पर भक्कर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 8 साल से बैरून मुल्क फरार डकैती के मुकदमे में मतलूब इश्तिहारी मुजरिम सद्दाम हुसैन वल्द नियाज अहमद को बजरिया इंटरपोल दुबई से गिरफ्तार कर लिया। इश्तिहारी मुजरिम ने साल 2018 में इलाका थाना सदर भक्कर में डकैती की वारदात की थी। मुलजिम सद्दाम हुसैन गिरफ्तारी से बचने के लिए बैरून मुल्क फरार हो गया था। भक्कर पुलिस ने बजरिया रेड नोटिस मुलजिम सद्दाम हुसैन की गिरफ्तारी के लिए फॉलोअप जारी रखा और इंटरपोल के जरिए मुलजिम को दुबई से गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया गया। भक्कर पुलिस टीम ने एयरपोर्ट से मुलजिम को हिरासत में लिया। सियालकोट थाना मुरादपुर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना मंशियात फरोश अफजाल उर्फ नोमा डॉन और बिलाल अहमद को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से मजमूई तौर पर 13 किलो से जायद चरस और 1 किलो हेरोइन बरामद हुई है। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। ये थी अब तक की अहम खबरें। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए Punjab Safe Cities Authority और Punjab Police के सोशल मीडिया पेजेस।